Himachal Pradesh सरकार की फ्लैगशिप कार्यक्रम है जो स्टार्टअप है, राजीव गांधी स्वरोजगार योजना है, उसमें जो ई टैक्सी दी जानी है सभी डिपार्टमेंट्स को, जो सरकार की नीति है कि जितनी भी आगे जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में गाड़ियाँ लगनी है वो सारी ई टैक्सी जो ईवी व्हीकल के माध्यम से लगनी है, उसके तहत सरकार जो 50 परसेंट सब्सिडी इसमें दे रही है। तो हमारे पास पूरे Himachal Pradesh में 1200 एप्लीकेशन है और डिस्ट्रिक्ट सोलन की 101 एप्लीकेशन है। तो उसमें से अभी 500 परमिट दिए जाने हैं पूरे स्टेट में, तो उसके लिए ये टेस्ट लिया जा रहा है और इसमें ड्राइविंग टेस्ट और उनकी जो ड्राइविंग स्किल है उसको परखा जा रहा है। उसके आधार पर मेरिट लिस्ट पूरे स्टेट की डायरेक्टर ट्रांसपोर्ट द्वारा तैयार की जाएगी और जो 500 जो मेरिट के हिसाब से जो अभ्यर्थी है उनको पहले परमिट दिया जाएगा और जैसे आगे स्कीम बढ़ती है और डिमांड्स बढ़ती है तो फिर और आगे टेस्ट लिए जाएंगे, परमिट दिए जाएंगे और सभी जितने भी बेरोजगार हैं उनको स्वराज का एक मौका दिया जा रहा है, एक अवसर दिया जा रहा है। इस गाड़ी के पूरा जो मैकेनिज्म, उसके ड्राइविंग, उसको गाड़ी की मेंटेनेंस, एक ड्राइविंग की क्या स्किल्स है और ड्राइवर के क्या क्या ड्यूटीज़ है, कर्तव्य है, ये सारी चीज़ें उनकी परखी जा रही है। सिलेक्शन तो स्टेट लेवल पे होना है, हमने सिर्फ मेरिट लिस्ट देनी है कि पूरे स्टेट से कितने लोग आते हैं, फिर फाइनली वहाँ पर वो कि मेरिट 100 में से जो उनकी मेरिट लिस्ट है तो 500 जो टॉप आदमी है वो पास हो जाएंगे और उसके बाद वो वेटिंग लिस्ट में हो गए। वो ऐसा नहीं फेल है, हो सकता है कि किसी के ड्राइविंग टेस्ट में कमी रह गई है तो उसको कम मार्क्स हो गए, तो वो डेफिनेटली अगर आगे सरकार इसको आगे बढ़ाती है 1200 तक ले जाती है तो सभी को मिलेंगे। अदरवाइज जो 500 जो फर्स्ट इसमें आएंगे, मेरिट लिस्ट में आएंगे, तो उनको सबसे पहले वो परमिट दिए जाएंगे और वो परमिट ये ये तेरह तारीख हमारी जो टेस्ट की डेट है, लास्ट डेट है, तेरह के बाद सरकार डिसाइड करेगी कि कब देना है, वो सरकार पर डिपेंड है।
कब कब तक इसके लाइसेंस इशू किए जाएंगे?
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्टाग्राम पेज himachal.kesari।